नमस्कार दोस्तों, हेल्टन कीचन में आपका स्वागत है, आज हम कुल्थी का वेशन बनाने वाल है, कुल्थी ये जो है, उसे हॉर्स क्राम कहते हैं, इंगलिश में, और वो बहुत ही सेहत के लिए अच्छी होती है, तो यहाँ पे मैंने दो चमच कुल्थी का आटा लिया ह अब इस आटे में मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल इसका एक घोल रेडी करूँगी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ही इस कुल्थी के आटे का मैंने घोल रेडी कर दिया है, अब इस घोल को हम साइड में रख देंगे और गैस की तरफ चलते और इसे तड़का लगा तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई को गैस पे रख दिया है, अब मैं इसमें तेल डाल दूगी, यहाँ पे मैंने दो चमच तेल डाल दिया है, तेल को हमें अच्छे से गरम हो गया है, अब सबसे पहले इसमें मैं आधा चमच राई डाल दूगी और हिंग हम डाल देंगे इसमे एक चुटकी और इन दोनों को अच्छे से इस तेल में चटकने देना है तो यहां राई और हिंग दोनों भी अच्छे से चटक गए है अब इसमें मैंने यहां पे 7-8 लशन की कलिया दरगरा खूट के लिए यह मैं इसमें डालने वाली हूँ इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेत हैं इसे मैं डाल रही हूँ और थोड़ी सी धनिया में इसमें अच्छे से अंदर डालने वाली हूँ इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो यहां पे आप देख सकते हूं कि लशन जो है वह अच्छे से गोल्डन-ब्राउन कलर की हो चुकी है अब यहां पे इसमें थोड़ा सा नारील का बुरादा डालने वाली हो, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, और यहां पर मैंने एक मिडियम साइज का प्यास काट के लिया है, यह मैं इसके अंदर डालने वाली हो, इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, तो यहां पर प्यास डाल फिल से mix कर वेते हूं और प्यास को हमें ट्रांस्परांट होने तब भूनना है दोस्तों अभी तक अगर मैरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वाजू में जो बेल आइकन हैं उसे दबाईए ताकि आपको मेरे नए वीडियो उसके नोटिफिकेशन्स मिलते रहें यह में जो रेसिपीज बनाती हूँ अगर वह आपको पसंद आती है तो मुझे कमेंट में लिखे बताईए तो यहां पर आप देख सकते हो ति नमक डालने के पाथ प्यास जो है वह हमारा अच्छे से भून गया है और इसका कलर भी बदलने शुरू हो चुका है यह ट्रांस्परेंट होने स्टार्ट हो गया है ऐसे ही मैं इसे और दो से तीन मिन इसमें डाल देए और अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं अब यहां पर मैं थोड़ा सा पानी भी डाल रही हो इसी के साथ क्योंकि आप देख सकते हो कि जैसे ही मैंने कुल्ती के आटे का घोल इसमें डालना स्टार्ट किया तो वह गाड़ा होने शुरू हो गया मैंने इसमें प अच्छे से काड़ा हो गया है..ब यहां पर मैं इसमें कोकम डालने वाही हु यहां पर दो कोकम लिये हुए हैँ कोकम मैं इसके çalा लेघा कोकम डालने के बाद एक बार हम इसे चला लेंगे हम हमारा कुल्ती का बैसन रडी वाल दोस्तों, मैं बद बां ऐसे तो यहां पे मैंने इसे सर्विंग बाउल में निकाल दिया है और यह जो कुल्ती का बेशन है यह हमारा रेडी हो गया है और दोस्तों कुल्ती का आठा या कुल्ती के जो दाने होते हैं वो सेहत के लिए काफी अच्छे होते हैं मतलब हड़िया अगर दर्ध है तो वहां पे आप ये ऐसा बेशन बना के या इसका सूप बना के भी आप खा सकते हो इसके ओपर मैं थोड़ा सा धनिया डाल रही हूँ कटा हूँ आप इसे जरूर ट्राइ करके देखिए और बच्चों को भी आप इसे दे दीजिए खाने के लिए थैंक यू